किलांचल टाइम्स के खाल स्पेशकस नगर्डिगम का दंगल नए साल पर सैलानियों के लिए सजधच कर तयार है पिकनिक स्पॉट पाखोर जिले के नए साल 2023 की आगमन को लेकर जिले बासियों में उत्साच चरम पर है नए साल में पिकनिक और सैर सपाटी के लिए जिला के पिकनिक स्पॉट सजधच कर तयार है जहां हर एक साल लोग अपने परिवार के साथ जाकर नए साल की सुरवात करते हैं पाखोर सहर के बीचो बेच स्थित सिद्धू कानो मुर्मू पार्क सैलानियों के आकर्शन का केंद रहा है सिद्धू कानो मुर्मू पार्क के एक छोर में स्थित माट्रिलो टावर है इसकी स्थापना 1857 इसवी में हुई थी ब्रिटिश काल में अंग्रेजों ने माठ्रिलो टावर को बनवाया था इसे ब्रिटिश सासक पालूर ने अपने समराजे को संथाल योधाओं से बचाने के लिए बनवाया था संथाल योधाओं ने अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने के खिलाफ यूद छेड़ दिया था इसके अलावे जिला मुख्याले के लोगों का पसंदिदा पिकनिक स्थल सहर कोल स्थित लड़ू बाबू आमबगान है आमडा पाड़ा प्रकृतिक विहार प्रखंड सहित जिल वासियों का पसंदिदा पिकनिक स्थल सहर है यहां के बंस लाई नदी में भी बड़ी संख्या में लोग अपने परिवार के साथ पहुंसते हैं और पिकनिक का मज़ा उठाते हैं नए साल पर सैलानियों के स्वागत के लिए यहां पार्ख तयार है पाखोडिया और गोपी कांदार प्रखंड की सीमा परिस्टित तिरपितिया नदी पर चटानों से घिरा जल प्रताप सैलानियों के आकर्शन का प्रमुख केंद्र है प्रती वर्स नए साल के आगबन पर एक जनवरी को यहां भारी भीड उमरती है और लोग यहां जमा होकर वन भोज का लुफ्ट उठाते हैं इसके अलावा पाखोडिया प्रखंड के सीथ पूर इस्थित गरम कुंड का जहरना दुरगापूर डैम तिरपितिया नदी आम कोना घाट यहां के प्रमुख पिकनिक स्पॉट है महेशपुर नए साल पर सभी वर्ग के लोगों में पिकनिक मनाने को लेकर उमंग देखा जा रहा है प्रखंड मुख्याले का फोटो कांडगा गाओं के समीप इस्तित पहारी तथा ब्रिक्षों की जुर्मुट और पत्रों के बीच परिवार के सदस्यों के साथ पिकनिक मनाने का एक अलग ही आनन्द है शायद यही वज़ा है कि लोग अपने अपने परिवार के संग पिकनिक मनाने इस रामनिक स्थल पर पहुंसते हैं पिकनिक स्थल से थोड़ी दूरी पर बांस लाई नदी की बहती कल-कल जलधारा पिकनिक मनाने वालों की उच्छा को दुगना कर देता है इस पिकनिक स्थल पर बच्चे के लिए खेलने तथा मौज मस्ती के लिए खुली जगा होने की कारण भी पसंदिदा पिकनिक स्पोर्ट माना जाता है धन्यवाद